जय श्री राम भक्तों भक्तों, स्वागत है आपका हमारा चैनल Dev Vaani में। भक्तों, आपको हमारी कथाएं कैसी लगती हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कथा।
आज की कथा है लालची घोड़ा और साधु। आइए कथा श्रवण करें। बहुत समय पहले की बात है, किसी नगर का एक राजा था। वह बहुत ही दानवीर था। राजा की कई रानियां थीं। राजा उनसे बेहद प्यार करता था। राजा की एक रानी को घोड़ों की सवारी करना बहुत पसंद था। उन्हें घोड़ा पालना भी बहुत पसंद था। राजा ने रानी के कहे अनुसार एक अच्छी नस्ल का घोड़ा उन्हें लेकर दिया। रानी उस घोड़े से बहुत प्रेम करती थी। रानी ने राजा से कहा, इस घोड़े को कोई तकलीफ या कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। रानी की बात राजा कैसे टाल सकता था, क्योंकि वह राजा की प्रिय रानी थी। राजा ने उस घोड़े के लिए एक अच्छी अश्वशाला बना रखी थी। उसमें वह घोड़ा अकेला ही रहता था। वह घोड़ा बहुत ही सुंदर था, लेकिन घोड़ा थोड़ा लालची भी था। राजा रानी के कहे अनुसार घोड़े की देखभाल अच्छे से करवाता था। उसकी सेवा के लिए कई नौकर रखे थे। राजा ने नौकरों को कह रखा था कि घोड़े को कोई तकलीफ ना हो, लेकिन घोड़ा हमेशा खाने की सोचता रहता था। उसका पेट कभी नहीं भरता था। राजा भी उसकी इस आदत से परेशान था। उसने बहुत कोशिश की, उसने रानी को भी बहुत समझाया, किंतु रानी का वह प्रिय घोड़ा था, इसलिए रानी उसे छोड़ना नहीं चाहती थी और उसे बेचना भी नहीं चाहती थी। लेकिन राजा के समझाने का रानी पर कोई असर ना होता। उधर घोड़ा था कि उसका पेट कभी भरता ही नहीं था। लाचार परेशान राजा ने अपने राज्य में एक योजना की शुरुआत घोड़े के लिए की। राजा ने सोचा कि इससे घोड़े में लालच का अवगुण है, वह दूर हो जाएगा। योजना अनुसार जो व्यक्ति घोड़े की भूख को मिटा सकेगा उसे मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। शर्त के अनुसार व्यक्ति को घोड़े को संतुष्ट करना है। दिन भर व्यक्ति घोड़े को साथ में रखे, घोड़े को खिलाए पिलाए, शाम में राजमहल में वापस कर दे। शाम को घोड़े को चारा दिया जाएगा, लेकिन घोड़ा कुछ खाए नहीं। रानी यह बात सुनकर राजा से थोड़ा नाराज हुई, किंतु राजा ने उसे बहुत समझाया। राजा के कुछ बात का उस पर असर हुआ और उसने इस योजना को अमल में लाने का फैसला कर लिया।
राजा की घोषणा लोगों ने सुनी। एक एक करके लोग आने लग गए। अपने साथ घोड़े को एक एक दिन के लिए लेकर जाने लगे। कुछ ने उसे घास खिलाया, कुछ ने चना दाल, कुछ ने विभिन्न प्रकार की वस्तुओं से घोड़े का पेट भरने का प्रयास किया। हर दिन जब जब घोड़े को वापस महल में लाया जाता तो राजा के नौकर राजा के निर्देशानुसार घोड़े को कुछ ताजी हरे घास खाने के लिए देते। दिन भर पेट भरे रहने के बावजूद वह लालची घोड़ा हरे घास को देखते ही टूट पड़ता और घोड़े को ले जाने वाला व्यक्ति शर्त जीत नहीं पाता। उस मुट्ठी भर घास के कारण घोड़ा अपनी भूख को नहीं रोक सकता था। घोड़े को ले जाने वाला व्यक्ति घोड़े को बुरा भला कह वापस लौट जाता। अगले दिन फिर दूसरे व्यक्ति की बारी आती, वह भी उसी प्रकार घोड़े को संतुष्ट करने का प्रयास करता था, मगर असफल ही रहता था। इस प्रकार कई दिन बीत गए। अनेक लोगों ने कोशिश की, लेकिन हर शाम घोड़े के महल में लौटने के बाद वही कहानी दोहराई जाती थी। दिन बीतते रहे, घोड़े की आदत में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। इस घोड़े के बारे में एक साधु ने भी जाना। साधु को चुनौती का पता चला। साधु ने चुनौती स्वीकार कर ली। शर्त के अनुसार सुबह सुबह वह घोड़े को पास के एक जंगल में ले गया। वहां उसने घोड़े के सामने कुछ घास रख दी। जिस क्षण घोड़ा घास के लिए झुका, साधु ने एक मजबूत लाठी से उसे जोर से मारा। दिन भर यही क्रम चलता रहा। घोड़ा घास के पास जाता और साधु उसे लाठी से जोर से मारता। सारा दिन घोड़ा भूखा रहा। जैसे ही शाम ढल गई, साधु भूखे घोड़े को महल में वापस छोड़ने गया। राजा ने घोड़े को ताजी घास खिलाने का आदेश दिया। साधु घोड़े के बगल में खड़ा हो गया। साधु के हाथ में लाठी थी। घोड़े ने लाठी को देखा और घास को छूने की हिम्मत नहीं की। दिन भर घास खाने के चक्कर में उसकी पिटाई हुई थी, खाने को भी नहीं मिला था। भय के कारण घोड़े ने अपना सबक अच्छी तरह से सीख लिया था। घास को घोड़े ने नहीं खाया। राजा ना केवल चकित था बल्कि साधु से प्रभावित भी हुआ। राजा ने साधु को शर्त के अनुसार पुरस्कार राशि दी।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।